Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो हमेशा की तरह आप सब कैसे हैं? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं एक इम्यूनिटी बूस्टर, ये है हमारा काढ़ा। तो काढ़ा हमें डेली पीना चाहिए और क्यों पीना चाहिए आपको पता है कि हमें हमारी इम्यूनिटी को बढ़ाना है। और आज के टाइम पे जो कोरोना चल रहा है इससे हमें बाय बाय कहना है। तो फ्रेंड्स डेली आप इसका यूज़ कीजिए। तो वीडियो शुरू करने से पहले बोलूँगी वीडियो को पूरा देखें और नए हैं वीडियो पर तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाइए। तो आज जो हम काढ़ा लेके आए हैं वो बहुत ही हेल्पफुल है। तो मैं उसमें आपको बताऊँगी कि हमें क्या क्या लेना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ, देखिए ये, तो आप सोच रहे होंगे ये क्या है, ये इसको कहते हैं गिलोय। गिलोय आसानी से आपको किसी भी जंगल एरिया में मिल जाएगा। तो मतलब ऐसा नहीं कि आपको बहुत ही जंगल में जाना पड़ेगा, जहाँ ज़्यादा पेड़ पौधे लगे होंगे आपको ये आसानी से वहाँ मिल जाएगा। और हमारे बुंदेलखंड में इसको गुर्च भी कहा जाता है। तो देखिए इसकी जो लकड़ी होती है उसमें हल्के हल्के से दाने होते हैं और अंदर से ये हरे कलर का होता है और इसका टेस्ट बहुत ही कड़वा होता है, लेकिन ये बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है। बुखार के लिए तो बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। इसको क्या होता है फ्रेंड्स, इसका सेवन करने से हमें बुखार, कोई भी वायरस, बैक्टीरिया कोई भी हमें इफ़ेक्ट नहीं करता है। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। तो हमें क्या करना है, सबसे पहले इसके छोटे छोटे टुकड़े करना है। तो टुकड़े करने से पहले हम आपको बोलेंगे कि इसको आप वॉश कर लें, क्योंकि इसके ऊपर धूल मिट्टी लगी होती है ना, तो वो काढ़े में हो जाएगी। तो इसको मैं ऑलरेडी ही धुल के पहले से ही स्टोर करके रख लेती हूँ। तो देखिए हमें यहाँ पे दो लोगों के लिए बनाना है। तो दो लोगों के लिए आप देख रहे होंगे मैंने यहाँ पे एक एक इंच की 8 से 9 लकड़ियाँ तोड़ी हैं। तो इसको हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पत्थर की हेल्प से अच्छे से कूच लेंगे। कूचने से क्या होगा, इसका जो रस है वो एकदम बाहर निकल आएगा और पानी में अच्छे से इसका अर्क निकल आएगा। तो फ्रेंड्स आप इसको ढेर सारा लाके फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं। और फ्रेंड्स आप बिलीव नहीं करेंगे, ये बहुत ही कारगर नुस्खा है, क्योंकि आपको पता है मेरे साथ कैसी प्रॉब्लम हुई थी कोरोना की। मेरे पापा और मम्मा एक्सपायर हो गए थे, तो हम लोगों में भी ये सिम्टम्स पाए गए थे। तो हम लोगों ने इस चीज़ का यूज़ किया है और सीरियसली गाइस ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो मैं आपको जिस तरीके से बता रही हूँ, आप इसका बना के खाली पेट सेवन करें और आधा घंटे तक कुछ भी नहीं खाएंगे ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा आपकी बॉडी को इफ़ेक्ट करेगा। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैंने 8 से 10 काली मिर्च ली है, तो हम दो लोगों के लिए बना रहे हैं। तो उसमें आपको मेजरमेंट भी बताती जा रही हूँ कि 8 से 10 हमें काली मिर्च, 4 हमें लौंग लेना है और साथ में हम दो दो लेंगे 1-1 इंच की दालचीनी की लकड़ियाँ। तो ये हो गया। और अब हम साथ में लेंगे इलायची। तो ये हमारा इतना जो हमें गरम मसाला लेना है वो इतना सफिशियंट है 2 लोगों के लिए। तो हम सबसे पहले इलायची को दाने निकाल के इसको अलग कर लेंगे, क्योंकि हम इसको सभी चीज़ों को अच्छे से कूच लेंगे। कूचने से क्या होगा, इसका फ्लेवर अच्छे से पानी में निकल के आएगा। तो पत्थर की हेल्प से इसको हम एकदम महीन महीन कूच लेंगे। तो देख रहे हैं आप, हमारा बहुत ही अच्छे से महीन इसको हमने कूच के रेडी कर लिया है। और अगर आपको चाय पीने की हैबिट है तो आप अगर इसको पिएंगे तो आप चाय पीने की हैबिट से भी बच जाएंगे, क्योंकि कुछ लोग होते हैं जिनको चाय की लत लगी हुई होती है, तो वो Kadha बना के पिएंगे तो आपको चाय अच्छे से छूट जाएगी। तो अब हम इसमें क्या करेंगे, 1 इंच का अदरक का टुकड़ा अच्छे से कूच लेंगे तो इसका भी रस बाहर निकल आएगा। तो लीजिए, हमारा अदरक का टुकड़ा भी एकदम हो गया है। तो जो हमारे इंग्रेडिएंट थे वो सब रेडी हो चुके हैं। तो यहाँ मैंने लिया है एक पैन और इसमें हम डालेंगे 2 ग्लास पानी। तो हमारा जो एक ग्लास है वो है 200 ml का। तो 2 ग्लास हम पानी डालेंगे। तो देखिए हमारा पैन जो है फुल भर गया है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे, जो हमने कूच के रखा हुआ था सारा सामान वो हम इसमें डाल देंगे। तो हमने इसमें सारा सामग्री डाल दी है। अब हम इसमें डालेंगे एक गुड़ का टुकड़ा। तो इससे क्या होगा, जो गुरुच है या गिलोय है उसका कड़वापन आपको फील नहीं होगा। और आधी चम्मच हम इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी क्या होती है आपको पता है, एंटीबैक्टीरियल होती है। और अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच अजवाइन। तो अजवाइन से भी आपको पता है कि एसिडिटी की कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है, ये हमारे पेट के लिए बहुत ही अच्छी होती है। तो अब हमें क्या करना है, इसको चलाते हुए इसको अच्छे से हम पका लेंगे। तो हमें कितना पकाना है आप देख रहे हैं कि इसका एक हिस्सा पानी सूख जाना चाहिए पकते पकते, उतना हमारा Kadha सफिशियंट होता है। तो इसको हम मीडियम फ्लेम पे आधा घंटे के लिए पकने देंगे। तो आप देख रहे हैं कि हमारा एक हिस्सा पानी कम हो चुका है। तो अब हम इसको लेके स्ट्रेनर की हेल्प से इसको हम ग्लास में, कप में, आपको जिस चीज़ में यूज़ करना हो तो आप उसको छान लें और इसको हम चाय की तरह पिएंगे। तो इससे हमारी बॉडी को बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्ट होगा। और सीरियसली गाइस, ये बहुत ही बहुत ही इफ़ेक्टिव है। तो आप प्लीज़ इसको बनाइए, इसको पीजिए। पीने से क्या होगा, आपके जो भी बैक्टीरिया हैं वो सारे दूर चले जाएंगे। मोस्टली गांव में क्या होता है, जब किसी को फीवर होता है तो वो लोग क्या करते हैं, गिलोय की दातून लेके करते हैं। तो उससे क्या होता है, उनका बुखार एकदम ठीक हो जाता है। तो आजकल जो सिचुएशन चल रही है उसमें आप इस तरीके से Kadha बनाइए, पीजिए, सबको पिलाइए, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव एंड कारगर है। तो प्लीज़ फ्रेंड्स, इसको बना के ट्राई कीजिए, हमें बताइए कि आपको कैसा लगा है। और हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं आपसे एक नई वीडियो के साथ, तब तक लेते हैं विदा। घर पे रहिए, सेफ रहिए।